आप लोग सोच रहे होंगे कि आज मैं एप्पल लेकर क्या कर रही हूँ। आप सभी ने एप्पल के फायदे तो बहुत बार सुने होंगे। आप सभी को पता होगा कि एप्पल खाने से हमारी बॉडी की बहुत सारी बीमारियां हमसे दूर रहती हैं। वैसे ही एप्पल हमारी skin की भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर करता है। अगर आपको नेचुरल तरीके से अपने फेस के कॉम्प्लेक्शन को अच्छा करना है या फिर आपको अपने skin की एंटी एजिंग की प्रॉब्लम से दूर रहना है या फिर आपकी skin पर किसी भी टाइप की कोई भी प्रॉब्लम हो, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम हो, झाइयों की प्रॉब्लम हो, डार्क स्पॉट्स की प्रॉब्लम हो, अनइवन skin की प्रॉब्लम हो, अगर आप इन सभी चीजों से निजात पाना चाहते हैं तो आपको ये homemade face pack जरूर ट्राई करना चाहिए। तो चलिए आज हम बात करते हैं कि कैसे एप्पल हमारी skin के लिए बेनिफिट्स दे सकता है और कैसे हम इसका फेस पैक रेडी कर सकते हैं। तो चलिए, हेलो माय ब्यूटीफुल फैमिली, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो मेरा नाम है भानुप्रिया और मेरे चैनल का नाम है Bhanupriya Kaushik, जहां पर हफ्ते में मैं तीन दिन बहुत ही अमेजिंग DIYs लेकर आती हूं जो आपकी skin, हेयर और आपके हेल्थ के लिए होते हैं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल रंग का बटन है उसको जल्दी से क्लिक कर दीजिए ताकि आप मेरी इस ब्यूटीफुल सी फैमिली का हिस्सा बन जाएं और उसके साइड में ही जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली आती रहे। जैसा कि मैं आपसे पहले ही बता चुकी हूँ कि आज हम प्रिपेयर करने वाले हैं Apple face pack.
दोस्तों जैसे
एप्पल में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज होने की वजह से झुर्रियों से निजात पाया जा आपकी skin की बढ़ती उम्र को स्लो डाउन करने में हेल्प करता है।
जा सकता है।
इसका सेवन भी आपकी बढ़ती हुई उम्र को स्लो करता है और इसका एप्लीकेशन भी आपकी बढ़ती हुई उम्र को स्लो करता है। आपके फेस पर जो रिंकल्स की प्रॉब्लम है, जो आपकी सैगिंग की प्रॉब्लम है, उसको ये कंट्रोल करता है, जिसकी वजह से आपकी जो skin है वो लंबे टाइम तक यंग दिखती है। एप्पल में विटामिन सी, विटामिन ए भरपूर मात्रा में मिलते हैं जो कि आपकी skin को लाइटन और ब्राइटन करने में हेल्प करते हैं। एप्पल आपकी skin को टोन्ड करता है और आपकी skin के कॉम्प्लेक्शन को भी लाइट करता है। अगर आपकी skin पर पिंपल मार्क्स हैं, एक्ने मार्क्स हैं, तो ये उसको भी रिमूव करने की पोटेंसी रखता है। तो चलिए देखते हैं कि हमें इसके लिए क्या-क्या ingredients चाहिए और इसका प्रिपरेशन हम कैसे के लिए हम टू स्टेप्स करेंगे।
करें।
फर्स्ट स्टेप में हम अपना फेस पहले क्लीन करेंगे। आपको अपना फेस फेस वॉश से पहले क्लीन कर लेना है ताकि जितनी भी डर्ट और पोल्यूशन आपकी skin की लेयर पर है उस वो सब की सब रिमूव हो जाए। उसके बाद हम लेंगे दूध। कच्चा दूध अगर है तो आप कच्चा दूध यूज करेंगे, अगर कच्चा दूध नहीं है तो आप ठंडा दूध भी ले सकते हैं।
आपने उसको कॉटन बॉल से अपने पूरे फेस पर अप्लाई करना है ताकि जितनी भी इम्प्योरिटीज आपकी skin पर अभी बची हैं वो सारी की सारी अच्छे से रिमूव हो जाएं। उसके बाद हम चलते हैं अपने सेकंड स्टेप पर। ये जो सेकंड स्टेप है ये टू वेज में काम करेगा। ये आपकी skin पर स्क्रबिंग का भी काम करेगा और फेस पैक का भी काम करेगा। तो चलिए देखते हैं कि हमें कैसे प्रिपेयर करना है। इसके लिए सबसे पहले हम एक एप्पल लेंगे। एप्पल को हम पील कर लेंगे। पील करने के बाद हम उसको ग्राइंडर जार में डालेंगे और उसका एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे वन टेबल स्पून सैंडलवुड पाउडर या फिर चंदन पाउडर। सैंडलवुड पाउडर हमारी skin को नरिश करता है, हमारे जो स्किन सेल्स हैं उसकी इलास्टिसिटी को इम्प्रूव करता है, हमारी skin को हाइड्रेटेड रखता है और सूदिंग इफेक्ट देता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे half lemon juice. Lemon juice हमारी skin को नेचुरली ब्लीच करता है, हमारे skin के कॉम्प्लेक्शन को लाइट करता है और अगर हमारे फेस पर किसी भी टाइप के दाग धब्बे हैं उनको भी रिमूव करता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून हनी। हनी के बेनिफिट्स भी आपको बहुत अच्छे से पता है। हमारी skin को डीप नरिश करता है, डीप मॉइस्चराइज करता है, जेंटल एक्सफोलिएशन का काम करता है, एक्ने या फिर पिंपल्स को लाइट करता है और skin को नेचुरली ग्लो देता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन स्पून बेसन। बेसन के बेनिफिट्स तो आप सबको पता है। एशियन टाइम से बेसन हमारी skin care रूटीन में ऐड किया गया है। जब साबुन नहीं होते थे तब भी हम बेसन का यूज करते थे अपनी बॉडी को क्लीन करने के लिए। बेसन आपके एक्नेस को रिमूव करता है। अगर आपके फेस पर एक्स्ट्रा ऑयल का प्रोडक्शन हो रहा है उसको भी ये कंट्रोल करता है और आपकी skin को ड्राई होने नहीं देता, आपके फेशियल हेयर्स को रिमूव करता है। अगर आपकी skin पर सन टैन की प्रॉब्लम है उसको भी ये रिमूव करता है। आपकी skin पर एक नेचुरल ग्लो लेकर आता है। इतने सारे बेनिफिट्स हैं बेसन के। अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट्स को हमने अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आपने इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी लेनी है और आपने इसको सर्कुलर मोशन में अपने पूरे फेस पर अप्लाई करना है। टू टू थ्री मिनट्स आपने अच्छे से अपना फेस स्क्रब करना है। उसके बाद इसको आपने अपने फेस पर लगे रहने देना है। जब ये ड्राई हो जाए, 80% ये ड्राई हो जाए, तब तक आपने इसको लगे रहने देना है। उसके बाद आप चाहे तो रोज वाटर को स्प्रे कर सकते हैं अपने फेस पर या फिर नॉर्मल पानी से आप अपने हाथों को गीला कीजिए। सर्कुलर मोशन में आपने इसको स्क्रब करना है और आपने धीरे धीरे इसको स्क्रब करके रिमूव कर देना है। आप चाहे तो नॉर्मल वाटर से अपना फेस वॉश कर सकते हैं या फिर कोल्ड वाटर से, जो आपको सही लगे उससे आप इसको क्लीन कर सकते हैं।
इसको रिमूव करने के एकदम बाद ही आपको इसके रिजल्ट्स देखने के लिए मिलेंगे। आपकी स्किन एकदम ही ग्लो करेगी। आपको लगेगा कि जैसे आपकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट हो गई है, सपल हो गई है। और ये शाइन आप देख रहे हैं, मैंने इसको अभी यूज किया है और साथ के साथ मैंने शूट किया। आपकी स्किन एकदम ग्लास के जैसे शाइन करेगी। अब हम बात कर लेते हैं कि इसको कौन-कौन यूज कर सकता है। इसको हर कोई यूज कर सकता है, चाहे उसकी स्किन ड्राई हो, नॉर्मल हो, कॉम्बिनेशन हो, सेंसिटिव हो, कैसी भी स्किन हो, इसका यूज हर कोई कर सकता है। इस फेस पैक को teenagers, women's, men's, grand parents, हर कोई यूज कर सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसको यूज करना कब कब है। अगर आप इसका बेस्ट रिजल्ट पाना चाहते हो तो आपको इसको वीक में टू डेज तो जरूर यूज करना चाहिए, तभी आपको इसके बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे। जैसे जैसे आप इसको अप्लाई करोगे, जितनी बार आप इसको अप्लाई करोगे, हर एप्लीकेशन में आपको फील होगा कि जो आपकी स्किन की प्रॉब्लम्स हैं वो सारी सॉल्व हो रही हैं धीरे धीरे। देखिए, हर रेमेडी थोड़ा टाइम लेती है। आप पहली बार उसको यूज करते हो, रिजल्ट तो आपको पहली बार में ही मिलेगा, लेकिन अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए कि आपकी स्किन पर जो जितनी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी की सारी वॉश आउट हो जाए, तो आपको थोड़ा सा रेगुलर रहना पड़ेगा। अगर आप रेगुलर रहोगे तो आपकी स्किन की प्रॉब्लम्स धीरे-धीरे सब कम होती चली जाएंगी। दोस्तों, अगर आप होम रेमेडीज करना स्टार्ट कर देंगे तो आप जो मार्केट में प्रोडक्ट्स आते हैं फेस के लिए, आप उनका यूज करना बिल्कुल ही छोड़ देंगे। इतनी ज्यादा इनमें पावर होती है। आपकी स्किन नेचुरली ही ग्लो करने लगेगी। आपको जरूरत ही नहीं लगेगी कि आप बाहर से प्रोडक्ट्स लेकर आए और उसको अप्लाई करें। और पार्लर जाना तो आप बिल्कुल ही छोड़ देंगे। इतना ज्यादा आपकी स्किन पर ग्लो आएगा कि आपको जरूरत ही नहीं लगेगी कि आपको कोई महंगे वाला फेशियल करवाने की जरूरत है। दोस्तों, इस रेमेडी को आप जरूर ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में अपने अच्छे अच्छे रिव्यूज देना। मुझे बताना कि आपने इसको अप्लाई करने के बाद आपकी स्किन पर आपको कैसे कैसे रिजल्ट्स मिले हैं, क्योंकि जो मेरे साथ नए लोग जुड़ रहे हैं उनको भी पता चले कि ये जो रेमेडीज हैं ये कितना कमाल करती हैं और इनके कितने बेहतरीन रिजल्ट्स आते हैं। दोस्तों, मैं जितनी भी रेमेडीज आपके साथ शेयर करती हूँ वो सभी की सभी रेमेडीज पहले मैं खुद के ऊपर ट्राई करती हूँ। अगर मुझे उनके बेनिफिट्स मिलते हैं, मुझे उनके रिजल्ट्स अच्छे मिलते हैं, तभी मैं आप लोगों के साथ उनको शेयर करती हूँ। और मुझे भी अच्छा लगेगा कि जो मेरी फैमिली है वो भी इनको ट्राई कर रही है, उनको भी इसके अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। और एक सिर्फ कमेंट बॉक्स ही एक जरिया है कि मुझे आपके रिव्यूज मिल सके। दोस्तों, अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। लाइक करने में प्लीज कोई कंजूसी मत कीजिएगा। एक लाइक ऑप्शन है जहां से मुझे पता चलता है कि आपको मेरी जो वीडियोस है वो पसंद आ रही हैं।
अगर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चाहें तो मुझे वहां पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।